दोस्तों, स्वागत है आपका आपके ही चैनल पर और आज की वीडियो में हम बात करेंगे flubet 150 fifty MG tablet के बारे में। और दोस्तों, उससे पहले मैं आपको बता दूं, इससे पहले मैं है तो इस चैनल पर है तो fluka डेढ़ सौ एम जी टैबलेट का वीडियो डाल चुका हूँ, तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर उसको चेक कर सकते हैं। और दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे fluka flubet 150 MG tablet के बारे में, इसके क्या यूज़ है, इसके क्या साइड इफ़ेक्ट है, सारी जानकारी इस वीडियो में लेने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को अंतिम तक ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल के आइकॉन को भी दबा दे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, फ्लूबेट डेढ़ सौ एम जी टैबलेट है तो ये abbott कंपनी का मैन्युफैक्चर किया हुआ है और ये एक गोली के पैक में मार्केट में अवेलेबल है। और आप वीडियो में देख रहे हैं कि इसके अंदर किस प्रकार से गोली आती है। दोस्तों, इसकी एक गोली के कीमत है बारह रुपये और बयालीस पैसे और कंपनी ने इसके अंदर है तो fluconazole सिंगल ड्रग डाला है। अब हम बात कर लेते हैं इसके यूजेस, साइड इफ़ेक्ट और सारी जानकारी ले लेते हैं इसके बारे में। दोस्तों, इस गोली का इस्तेमाल है तो anti-fungal के तौर पर किया जाता है, यानी कि आपको बॉडी पर कहीं पर भी fungal इन्फेक्शन है, fungal इन्फेक्शन की वजह से आपको है तो कहीं पर भी कुछ भी इन्फेक्शन नज़र आ रहा है तो आप है तो इस टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस टैबलेट का इस्तेमाल है तो वजाइनल इन्फेक्शन में भी किया जाता है, यानी कि यूरिनरी ट्रैक के इन्फेक्शन में भी किया जाता है। उसी के साथ साथ स्किन पर कोई भी तरह का इन्फेक्शन हो, उस कंडीशन में आप है तो इस टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। स्किन पर रैशेस आने के लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, खुजली आने के लिए यूज़ कर सकते हैं, बार-बार खुजली आने के लिए इसका आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, आप बात करते हैं इस टैबलेट का इस्तेमाल से आपको क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, क्या दुष्परिणाम हो सकते हैं इस बारे में। दोस्तों, इस कर, इस टैबलेट का इस्तेमाल करने के बाद आपको है तो ड्राइनेस इन mouth हो सकता है, हेडेक हो सकता है, स्टमक पेन हो सकता है, डायरिया की भी शिकायत हो सकती है और इसके अलावा आपको स्किन के ऊपर रैशेज़ भी आ सकते हैं। दोस्तों, इसके अलावा अगर आपको कोई और साइड इफ़ेक्ट या रिएक्शन नज़र आते हैं तो आप अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं, आपको कोई भी मेडिसिन है तो अपने डॉक्टर की सलाह के बाद ही लेनी चाहिए, उसकी प्रिस्क्रिप्शन पर ही लेनी चाहिए।
दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसको कैसे लेना है। दोस्तों ये तो एक एंटीफंगल टैबलेट है और इसको आप है तो दिन में से एक ही बार लें, यानी one time in a day. और दोस्तों आपको बता दूं कि इसका डोज है तो आप अपने डॉक्टर के सलाह के अनुसार बढ़ा या कम कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा रिव्यू इस मेडिसिन के बारे में। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो आप अपने दोस्तों में इसको शेयर कर दीजिए और चैनल पर अगर आप नए हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में कोई नई मेडिसिन की जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त और आपकी दुआ में मुझे याद रखिए।